नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं RCN news. आज हम बात करेंगे आज सुबह की फटाफट 20 बड़ी खबरों के बारे में, sarkari naukri से लेकर सरकार तक निष्पक्ष खबरें। आज के समाचार पत्रों में आपसे संबंधित कई खबरें छपी हुई हैं जो कि आपके लिए अति महत्वपूर्ण है, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करिएगा, जिससे आपके अपनों को जानकारी प्राप्त हो सके। तो आइए पहली खबर के बारे में जान लेते हैं। पहली खबर पीसीएस 2019 को लेकर है। इस बार कोई नहीं बना डिप्टी एसपी। मैं आपको बता दूं कि पीसीएस 2019 में शामिल अभ्यर्थियों के लिए डिप्टी एसपी बनने का सपना अधूरा रह गया। इस बार पीसीएस में डिप्टी एसपी का कोई पद शामिल नहीं था, जबकि नायब तहसीलदार के सर्वाधिक 150 पदों पर अभ्यर्थियों का चयन किया गया। वहीं 46 डिप्टी कलेक्टर के पदों पर अभ्यर्थियों का चयन किया गया। अगली खबर है कि ऐसे हो रहा है पंचायतों का आरक्षण, जल्द जारी की जाएगी सूची। त्रिस्तरीय Panchayat Chunav का आरक्षण तय करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। आने वाले कुछ दिनों में इसकी सूची जारी हो जाएगी। ट्रेनिंग से लेकर लौटी जिला पंचायती राज अधिकारी रेणु श्रीवास्तव ने बताया कि आरक्षण की प्रक्रिया बहुत ही पारदर्शी है। इस बार आरक्षण से जुड़े सभी आंकड़े कंप्यूटर में फीड हो चुके हैं। जिस फार्मूले से आरक्षण होना है कंप्यूटर के जरिए ही उसे कर दिया जाएगा। अगली खबर है कि शिक्षक भर्ती को लेकर, शिक्षक भर्ती में पेंच की आशंका, सीएम को भेजा पत्र। जैसा कि कल ही मेरे द्वारा आपको जानकारी दी गई थी, आप लोग मेरी बात पर विश्वास नहीं कर रहे थे। कल मेरे द्वारा आपको बताया गया था कि एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती फंस सकती है। कारण भी मेरे द्वारा कल ही बता दिया गया था। यहाँ पर लिखा हुआ है कि शिक्षक भर्ती परीक्षा में मानक की अनदेखी का आरोप लगाते हुए प्रतियोगी छात्र जगन्नाथ शुक्ल ने मुख्यमंत्री समेत कई अधिकारियों को पत्र भेजा है। बताया है कि एनसीटीई द्वारा स्नातक में पचास फीसदी की बाध्यता को लेकर 21 नवंबर 2019 का संशोधित नोटिफिकेशन प्रभावी है। अभी तक इस आधार पर पीएनपी शिक्षक पात्रता परीक्षा अर्थात टेट ले रहा है, लेकिन राज्य सरकार ने जूनियर अध्यापक योग्यता के संदर्भ में बेसिक शिक्षा नियमावली में संशोधन करके स्नातक में 50% अनिवार्य कर दिया है। हाल ही में राज्य सरकार ने इस भर्ती का विस्तृत कार्यक्रम जारी कर दिया है। विज्ञापन 18 फरवरी को जारी होने की उम्मीद है। आज विज्ञापन जारी नहीं होगा, मैं आप सभी को बताना चाहता हूं। अब विज्ञापन में विलंब होगा, विज्ञापन एक सप्ताह बाद जारी किया जाएगा। अगली खबर खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती परीक्षा को लेकर है। खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती परीक्षा आरक्षण में अनियमितता पर जवाब तलब, चयनित अभ्यर्थियों को भी याचिका में पक्षकार बनाने की हाईकोर्ट ने दी अनुमति। यहाँ पर बताया गया है कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती में आरक्षण लागू करने में अनियमितता को लेकर दाखिल याचिका पर प्रदेश सरकार से व उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से जवाब तलब किया गया है। कोर्ट ने याचीगण की भर्ती परीक्षा में चयनित हो चुके अभ्यर्थियों को पक्षकार बनाने की छूट दी है। अगली खबर है टेट को लेकर। आपको बता दें कि 12 तक टेट मान्य होने जा रहा है। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है कि अब किसी भी क्लास में पढ़ाने के लिए शिक्षक पात्रता परीक्षा पास करना अनिवार्य किया जाएगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत national counselling for teacher education ने यह फैसला लिया है। एनसीटीई ने इसके लिए दिशा निर्देश व टेस्ट पैटर्न तैयार करने के लिए कमेटी गठित कर दी है। स्कूलों में क्वालिटी एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए और शिक्षकों को अपग्रेड करने के लिए एनसीटीई यह तैयारी कर रहा है। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर। अगली खबर पीसीएस 2019 की परीक्षा को लेकर है। कई बदलावों की साक्षी बनी पीसीएस 2019 की परीक्षा। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने पीसीएस 2019 में दो अहम बदलाव किए थे। आयोग ने प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा में पदों के मुकाबले सफल घोषित किए जाने वाले अभ्यर्थियों के मानक में परिवर्तन कर दिया था। इस परिवर्तन के दो असर देखने को मिले। अव्वल तो प्री और मेंस में बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों की छंटनी हो गई और अभ्यर्थियों की संख्या कम होने से आयोग ने रिकॉर्ड समय में पीसीएस परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया। अगली खबर बीएड प्रवेश परीक्षा 2021 को लेकर है। बीएड प्रवेश परीक्षा 2021 के लिए आज से करें आवेदन। प्रदेश के विश्वविद्यालय और महाविद्यालयों में बीएड पाठ्यक्रम में दाखिला लेने के लिए आवेदन प्रक्रिया बृहस्पतिवार से शुरू हो जाएगी। ऑनलाइन आवेदन एवं उसमें उससे संबंधित दिशा निर्देश लखनऊ विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर शाम छः बजे के बाद उपलब्ध होंगे। जो अभ्यर्थी बीएड पाठ्यक्रम 2021 से 23 के लिए आवेदन करना चाहते हैं वे ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। आवेदन की अंतिम तिथि बिना विलंब शुल्क 15 मार्च 2021 व विलंब शुल्क के साथ 22 मार्च 2021 निर्धारित की गई है। अगली खबर सेना भर्ती रैली को लेकर है। उत्तर प्रदेश के युवाओं को बहुत बड़ी खुशखबरी। पूर्वांचल के 12 जिलों के युवाओं के लिए सेना भर्ती रैली सितंबर में। नवंबर 2019 से किसी भर्ती रैली का नहीं हुआ आयोजन, तैयारियां शुरू कर दी हैं। वाराणसी, चंदौली, गाजीपुर, जौनपुर, मिर्जापुर, भदोही, सोनभद्र, मऊ, आजमगढ़, बलिया, गाजीपुर, देवरिया में सेना भर्ती रैली का आयोजन किया जाएगा। भारतीय सेना का हिस्सा बनने के इच्छुक पूर्वांचल के 12 जिलों के युवाओं के लिए भर्ती रैली का आयोजन 22 महीने बाद आगामी सितंबर महीने से किया जाएगा। इसके लिए फिलहाल 3 सितंबर से 22 सितंबर की तिथि प्रस्तावित की गई है। रैली की कार्ययोजना को मूर्त रूप देने के लिए छावनी क्षेत्र स्थित सेना भर्ती कार्यालय की तैयारी अंतिम दौर में है। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है। अगली खबर है कि एक सप्ताह में मिलेगी मृतक आश्रितों को नौकरी। आपको बता दें कि मृतक कर्मचारी आश्रित को नियमित नौकरी देने पर रोक लगाने से नाराज नगर निगम कर्मचारियों ने बुधवार को धरना प्रदर्शन किया। धरना प्रदर्शन के कारण सभी काम ठप रहे, लेकिन कुछ ही घंटों में कर्मचारियों की मांगें मान ली गई। तो एक सप्ताह में मिलेगी मृतक आश्रितों को नौकरी। अगली खबर पीएम किसान योजना को लेकर है। पीएम किसान योजना के फर्जी लाभार्थियों से होगी वसूली। अगर आपने फर्जी लाभ लिया है, अगर आपने आयोग्य किसान होते हुए इसका लाभ लिया है तो आपसे एक एक पाई वापस ली जाएगी। आपको बता दें कि जिन राज्यों का जिक्र किया गया है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड, हरियाणा, पंजाब, उत्तराखंड, सबसे ज़्यादा पंजाब में अयोग्य किसान हैं जिन्होंने फर्जी तरीके से पीएम किसान योजना का लाभ लिया है। उत्तर प्रदेश में एक दशमलव अठहत्तर लाख फर्जी अभ्यर्थी हैं। उत्तर प्रदेश में फर्जी लाभार्थियों की संख्या एक दशमलव अठहत्तर लाख है, जिनसे एक सौ इकहत्तर दशमलव पाँच करोड़ रुपए वसूले जाने हैं। सभी पैंतीस राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों में ऐसी गड़बड़ी पाई गई है। तो अब देखना होगा कि कितने लोग इस पैसे की भरपाई कर सकते हैं। तो इसकी शुरुआत जल्द ही की जाएगी। वसूली अमीन के माध्यम से कराई जा सकती है। अगली खबर पीएम मोदी के एक महत्वपूर्ण बयान को लेकर है। पीएम मोदी ने ईंधन की बढ़ती कीमतों के लिए आयात पर निर्भरता को जिम्मेदार ठहराया। आयात घटाकर ही कम होगा दबाव। देखिए, सलाह देना अलग बात है, लेकिन कम करना अलग बात है। जब मोदी जी विपक्ष में थे तो यही सरकार है प्याज लटकाकर, गैस टांग कर इत्यादि प्रकार से प्रदर्शन करती थी। आपको मालूम होगा सोशल मीडिया पर ऐसे कई वीडियो वायरल हो रहे हैं। सौ का आंकड़ा पार हो चुका है पेट्रोल का, डीजल भी जल्द पार हो जाएगा। पहली ऐसी सरकार है जिन्होंने सौ का आंकड़ा पार कर दिया है। जब कोई काम होता है तो सरकार अपनी वाहवाही कराती है, तो इसमें भी वाहवाही होनी चाहिए सरकार की कि वर्तमान की ऐसी इकलौती सरकार है जिसने सौ का आंकड़ा पार कर दिया है। साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूं, पीएम मोदी का साफ साफ कहना है कि गैस के दाम बढ़ रहे हैं या सरकार के कारण नहीं बढ़ रहे हैं, पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं या सरकार के कारण नहीं बढ़ रहे हैं, और डीजल के दाम बढ़ रहे हैं या सरकार के कारण नहीं बढ़ रहे हैं, तो आखिरकार बढ़ कैसे रहे हैं? तो पीएम मोदी जी ने साफ साफ कह दिया है कि आयात पर निर्भरता को जिम्मेदार ठहराया गया है सरकार के द्वारा, आयात घटाकर ही कम होगा दबाव। तो आखिरकार विपक्ष में रहते हुए आपने ऐसा क्यों कहा कि सरकार चाहे तो पेट्रोल के दाम घटा सकती है, डीजल के दाम घटा सकती है, गैस के दाम घटा सकती है। अब सरकार के द्वारा यह कहा जा रहा है कि आयात जिम्मेदार है, तो उस समय आप ऐसा क्यों कहते थे? इसके कारण को आप बताइए, लोगों के सामने अपनी बातें रखिए या किसी को इंटरव्यू दीजिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस कीजिए। छः साल में आपने एक बार भी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की है, तो एक बार ज़रूर करिए, देशवासियों को अवगत कराइए कि पेट्रोल के दाम क्यों बढ़ रहे हैं, डीजल के दाम क्यों बढ़ रहे हैं और गैस के दाम क्यों बढ़ रहे हैं। अगली खबर है कि अब छात्रों के खाते में सीधी भेजी जाएगी स्कूल ड्रेस की कीमत। अगली खबर है कि समाज कल्याण विभाग नहीं कर सकेगा पाठ्यक्रमों की मान्यता संबंधित जांच, हाईकोर्ट का आदेश आने के बाद सरकार ने लिया निर्णय। समाज कल्याण विभाग अब किसी प्राइवेट कॉलेज या संस्थान में चलने वाले पाठ्यक्रमों की मान्यता संबंधित जांच नहीं कर सकेगा, उसे केवल छात्रवृत्ति व शुल्क प्रतिपूर्ति से जुड़ी जांच का ही अधिकार होगा।
अगली खबर है जेई मेंस को लेकर। जेई मेंस को लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करें प्रवेश पत्र। अगली खबर है कि जेई मेंस और बोर्ड परीक्षाओं की तारीख भी नहीं होगा टकराव। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है कि जेईई मेन और सीबीएसई समेत अन्य प्रदेश शिक्षा बोर्ड की बारहवीं की परीक्षाओं की तारीख में अब टकराव नहीं होगा। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने छात्रों की बड़ी राहत दी है, जिन छात्रों की जेईई मेन की मई की परीक्षा और बोर्ड की परीक्षा की तारीख में टकराव हो रहा था, उन्हें अन्य तारीख दी गई है। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है। अगली खबर है कि एक वर्ष में तीन सौ उनतालीस से घटकर अड़तालीस रुपये हो गई सब्सिडी। आपको मालूम होगा कि पहले तीन सौ उनतालीस रुपये सब्सिडी मिलती थी, अब घटकर अड़तालीस रुपये हो गई। यहाँ पर लिखा हुआ है कि रसोई गैस और डीजल पेट्रोल के बढ़ते दाम ने लोगों को परेशान कर दिया है। प्रयागराज में डीजल और पेट्रोल के दाम अपने उच्चतम स्तर पर पहुंच गया है। कमोबेश यही स्थिति रसोई गैस की भी है। खास बात यह है कि जो लोग रसोई गैस की सब्सिडी ले रहे हैं उन्हें भी हर माह रसोई गैस के लिए ज़्यादा दाम चुकाने पड़ रहे हैं। पिछले वर्ष फरवरी माह से जिन लोगों के खाते में रसोई गैस के लिए सब्सिडी तीन सौ उनतालीस रुपये आए थे, अब उन्हीं लोगों के खाते में इस माह अड़तालीस दशमलव पचपन रुपये ही आए हैं। तो सब्सिडी को आखिरकार समाप्त क्यों किया जा रहा है? जब सब्सिडी को समाप्त कर दिया जाएगा तो गैस के दाम का बोझ ज़्यादा पड़ेगा। तो क्या सब्सिडी समाप्त होनी चाहिए? सरकार के द्वारा ऐसा क्यों किया जा रहा है? आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। और यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण बात लिखी हुई है कि जुलाई 2017 से अब तक डीजल के दाम में 25 रुपए की वृद्धि हो गई है। एकलौती सरकार है जिसके शासनकाल में इतने ज़्यादा पेट्रोल के दाम बढ़े हैं। अगली खबर है कि जेई के पद से इस्तीफा देकर डिप्टी कलेक्टर बने युगांतर। इंजीनियरिंग की पढ़ाई के बाद पीसीएस में इतिहास को रखा वैकल्पिक विषय, यूपी बोर्ड से की इंटरमीडिएट तक की पढ़ाई। अगली खबर है कि कान्हा की जन्मभूमि बनी मेधा की उर्वर जमीन। लंबे समय के बाद टॉपर सूची में शामिल हुआ प्रयागराज। पीसीएस 2018 में ज्योति शर्मा थी तीसरे नंबर पर, 2019 में विशाल ने किया टॉप। अगली खबर है कि टॉप टेन में नौ अभ्यर्थियों की आयु 30 वर्ष से कम। चर्चा का विषय रहा पीसीएस 2019 के परिणाम का बदला हुआ ट्रेंड। आयु सीमा के मामले पर शासन को भेजा गया था पत्र। यहाँ पर लिखा हुआ कि पिछले दिनों यह चर्चा तेजी से फैली थी कि यूपीपीएससी पीसीएस पर शामिल होने के लिए अवसरों को सीमित कर सकता है और अधिकतम आयु सीमा 40 से घटाकर 30 या 32 वर्ष की जा सकती है। हालांकि इस तरह की खबरें सामने आने के बाद तमाम प्रतियोगी छात्रों ने शासन को पत्र भेजकर अपना विरोध दर्ज भी कराया था। फिलहाल ऐसे कुछ ऐसा कुछ भी लागू नहीं किया गया, लेकिन रिजल्ट का बदला हुआ ट्रेंड तीस वर्ष से अधिक आयु वर्ग के अभ्यर्थियों के बीच चर्चा का विषय बना हुआ है। अगली खबर एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती को लेकर है। मेरे द्वारा आपको बताया गया था कि एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती में विलंब हो सकता है क्योंकि बहुत बदलाव करने हैं। कल एक वीडियो के माध्यम से मेरे द्वारा यह भी आपको जानकारी दी गई थी, अगर बदलाव नहीं की गई तो यह भर्ती फंस सकती है। आज के समाचार पत्रों में यह खबर आपको देखने को मिल रही है कि एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती एक सप्ताह बाद, आज नहीं आएगा विज्ञापन, परीक्षा नियामक ने सप्ताह भर बाद भर्ती प्रक्रिया शुरू करने के लिए शासन को भेजा पत्र। तो कई कमियां हैं, उस कमियों को जब तक दूर नहीं किया जाएगा तब तक यह भर्ती पूरी नहीं हो सकती है। उन कमियों को दूर करने के बाद भर्ती का विज्ञापन आना निश्चित है। आगे कोई जानकारी मिलेगी किसी भर्ती के संबंध में इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी। इसी प्रकार की जानकारी के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।